Hello students, welcome to my channel. इस वीडियो में हम क्लास टेंथ का न्यू एनसीईआरटी का एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। पुरानी एनसीईआरटी में यही क्वेश्चन जो है वो एक्सरसाइज 4.4 में मिलेगा। क्वेश्चन सेम है, बिल्कुल भी डिफरेंट नहीं है। तो जिनके पास पुरानी एनसीईआरटी है वो उसको 4.4 में देख सकते हैं, जिनके पास न्यू एनसीईआरटी है वो 4.3 से इसको कर सकते हैं। क्वेश्चन स्टार्ट कर लेते हैं। Find the value of k for each of the following quadratic equation so that they have two equal roots. यहाँ पर बोला है कि हमें k की वैल्यू बतानी है, जो हमें यहाँ पे इक्वेशन गिवन है उनके क्या है, टू इक्वल रूट्स है। इक्वल रूट्स कब होते थे, जब हमारा d जो है वो जीरो आ जाता था। तो d की वैल्यू यहाँ पर क्या बताई गई है, जीरो बताई गई है। लिख लेते हैं अब हम। हमारी स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होती है, वो होती है हमारी a x square plus b x plus c equal to zero. तो यहाँ पर हमारा ए क्या है, टू है, बी है हमारा के, देन सी है हमारा थ्री। तो इस तरह से हमें हमें वैल्यू मिल गई। अब डी का फॉर्मूला हम लगा देते हैं। डी इक्वल टू क्या होता है, b square minus four a c. D हमारा जीरो के इक्वल है तो हम यहाँ पे जीरो लिख देते हैं। बी स्क्वायर, बी क्या हमारा के, तो के का स्क्वायर करेंगे, माइनस फोर ए है टू और सी है हमारा three, then zero zero equal to k का स्क्वायर हो गया। यहाँ पर इनको मल्टीप्लाई किया है तो कितना आ गया, फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ये आ गया। माइनस ट्वेंटी फोर को जब हम इधर भेज देते हैं तो वो प्लस ट्वेंटी फोर हो जाता है, यहाँ पर हो गया के स्क्वायर। अब यहाँ से हमें स्क्वायर हटाना है, जब भी हम स्क्वायर हटाते हैं तो इधर क्या लगाते हैं, रूट लगाते हैं। तो ये हो गया रूट में ट्वेंटी फोर और यहाँ पर के आ गया और इसके बाहर क्या आ गया, प्लस माइनस। रूट के बाहर हम क्या लगाते हैं, प्लस माइनस, क्योंकि हमें नहीं पता कि हम जब रूट खोलेंगे तो उसकी वैल्यू प्लस में होगी या माइनस में होगी। उसके बाद हम ट्वेंटी फोर के फैक्टर देख लेते हैं। तो ट्वेंटी फोर के फैक्टर हो गए, देखो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू फोर जा टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स और थ्री वन जा थ्री। तो यहाँ पर टू जो है रूट से बाहर आ जाएगा और टू थ्री जा सिक्स ये रूट के अंदर रह जाएगा, इसके बाहर हम लगा देंगे प्लस माइनस सिक्स। तो ये आ गई हमारे के की वैल्यू। देन मूव कर लेते हैं हम इसके सेकंड पार्ट पे। इसका सेकंड पार्ट है हमारा k x x minus two plus six equal to zero. अब इसको कैसे करना है, सबसे पहले तो हम इसके ब्रैकेट्स को ओपन कर लेंगे। के एक्स है, यहाँ पे एक्स माइनस टू है, के एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाता है k x square minus k x को टू से करेंगे तो क्या आ गया, two k x plus six equal to zero. यहाँ से हमें ए अपना मिल गया के और बी मिल गया माइनस टू के और सी मिल गया हमें सिक्स। अब हम अपना फॉर्मूला लगा देते हैं, d equal to b square minus four a c. D हमारा क्या है, जीरो के इक्वल है, क्योंकि यहाँ पर हमें बताया गया है कि ये क्या है, टू इक्वल रूट्स है। तो जब टू इक्वल रूट्स होता है तो डी की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। जीरो पुट करेंगे डी की जगह, बी स्क्वायर है तो बी हमारी है माइनस टू के, तो इसका स्क्वायर कर देंगे, माइनस फोर ए की वैल्यू है के और सी की वैल्यू है सिक्स। सॉल्व कर लेते हैं, टू टू जा कितना हो जाएगा फोर और के में लग जाएगा हमारा स्क्वायर। उसके बाद यहाँ पर माइनस है, फोर सिक्स जा होता है हमारा ट्वेंटी फोर और ये आ गया हमारा के। अब हम क्या करेंगे, इसमें से हम फोर को कॉमन निकाल सकते हैं। तो हमने क्या किया, फोर को बाहर कॉमन निकाल दिया और दोनों में के आ रहा है तो हम के को भी कॉमन निकाल सकते हैं। बच गया अंदर हमारा के माइनस ट्वेंटी फोर है, तो हम ट्वेंटी फोर की जगह क्या लिखेंगे सिक्स, क्योंकि हमारा फोर बाहर आ गया, ये बन गया। हम इसको ले लेते हैं zero equal to k minus six, यानी सिक्स को इधर भेज देंगे तो हमारी के की वैल्यू आ गई सिक्स। यहाँ पर हमें के की वैल्यू मिल गई, के हमारा क्या है सिक्स है। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट हो गया। आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.